दुनिया भर के बाजारों से मिले जुले संकेतों के बीच शुक्रवार की शानदार रिकवरी के बाद आज दमदार शुरुआत करने के लिए तैयार होते हैं भारतीय बाजार। सोमवार की सुबह हरियाली आपको नजर आएगी, लेकिन उसके बाद के एक्शन पर रहेगा फोकस। स्वागत है आप सबका Share Bazar LIVE में, नमस्कार। आज दिल्ली स्टूडियो से मैं हूं अनिल सिंघवी।
हाँ, नमस्कार, मुंबई स्टूडियो से मैं हूं दीपांशु भंडारी। और अनिल जी, ये दिल्ली की सैर कैसे लग गई सर? मुझे मालूम है वीकेंड पर आपका काफी बिजी शेड्यूल था, कुछ बड़ी चीजें भी करी है, तो आज दिल्ली स्टूडियो से सर?
बिल्कुल दिल्ली स्टूडियो से, और दिल्ली स्टूडियो की वजह भी मैं आपको बताऊं दीप की क्यों आज मैं दिल्ली में हूं, लेकिन उससे पहले एक बार जल्दी से आपको पहले आज के ट्रिगर्स बता दूं और उसके बाद जो वजह मैं आपको बताऊंगा वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। सबसे पहले तो शुक्रवार को लगातार तीसरे दिन अमेरिकी बाजार फिसलते हुए नजर आए, डेढ़ सौ पॉइंट नीचे कमजोर होता हुआ दिखा है डाउ, लेकिन डाउ फ्यूचर्स हल्की रिकवरी के मूड में आपको नजर आएंगे। चार महीने की ऊंचाइयों पर कच्चा तेल पहुंचता हुआ दिख रहा है। हमारे लिए ज़्यादा चिंता की बात यह है बजाय डाउ के गिरने के कि कच्चा तेल मजबूत होता हुआ दिख रहा है, अब छियासी डॉलर के ऊपर आता हुआ नजर आ रहा है। वीकेंड पर ढेरों रिजल्ट्स आए जिसमें निफ्टी की कंपनी ब्रिटानिया है, इसके अलावा भी ट्रेडर्स फेवरेट काउंटर काफ़ी हैं जिनके नतीजे हैं, उन पर आज दिखेगा एक्शन। अनफॉर्चुनेटली ज़्यादातर रिजल्ट्स जो वीकेंड पर आए हैं वो कमजोरी की तरफ है। आज भी नतीजों के लिहाज से बड़ा दिन है, ढेर सारे रिजल्ट्स आज आपके सामने आते हुए दिखेंगे, उन पर रहेगा एक्शन। लेकिन एक्शन रहेगा आज ढेर सारे मिड कैप स्मॉल कैप शेयरों पर भी। लगभग लगभग 300 शेयर ऐसे हैं जिनके सर्किट फिल्टर्स में बदलाव हो रहा है, तो कुछ के बढ़ रहे हैं तो कुछ के घट रहे हैं, वहां पर भी एक्शन आपको भरपूर आज नजर आएगा। तो ये हैं वो सारे के सारे ट्रिगर्स जिनके दम पर हमें आज के ट्रेडिंग सेशन की करनी है शुरुआत। और दीप, जो सवाल आप पूछ रहे थे मेरे दिल्ली में होने की वजह, तो दिल्ली में होने की वजह यह है कि कुछ दो इंटरेस्टिंग और बड़े शूट थे जिसकी वजह से वीकेंड पर मैं दिल, दिल्ली में आया हूँ। लेकिन कल मैंने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग शूट किया है और पहली बार जोमेटो के मुनाफे में आने के बाद और उनका अब तक का पहला हिंदी इंटरव्यू कल मैंने किया है। और कंपनी की तरफ से उनके जो प्रमोटर्स हैं, फाउंडर हैं दीपिंदर गोयल और उनके सीएफओ अक्षांत गोयल के साथ मैंने कल एक इंटरव्यू किया है और बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही मज़ेदार भी और बहुत ही इंसाइटफुल ये इंटरव्यू रहा। और इसकी हाईलाइट में बताना चाहता हूँ आपको दीप, जो जो जोमेटो के जो शेयर होल्डर्स हैं, जो इन्वेस्टर्स हैं, उनके लिए दो बड़े टेक अवे हैं इस पूरे इंटरव्यू में। पहला ये कि ब्लिंकिट, जिनको इन्होंने 4000 करोड़ से ज़्यादा में खरीदा था खरीदा था 2021 में, जोमेटो की तरह ही ब्लिंकिट भी अगले चार क्वार्टर में मैक्सिमम आपको मुनाफे में आती हुई दिखेगी। आपको ध्यान होगा जोमेटो के मैनेजमेंट ने भी चार क्वार्टर में कहा था हम ईबिटा पॉजिटिव हो जाएंगे, लेकिन दो ही क्वार्टर में वो मुनाफे में आ गए। यही गाइडेंस उनका आ, आता दिखा है ब्लिंकिट के लिए। लेकिन उससे बड़ी बात जो जोमेटो के टॉप मैनेजमेंट ने मुझे कही इंटरव्यू के दौरान, उनका एक स्टेटमेंट आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाने के लिए काफ़ी है, और वो ये है कि हम इस वक्त पूरे साल भर में रेवेन्यू कर रहे हैं करीबन करीबन दस हज़ार करोड़ का।
और मैंने पूछा कि आपका तीन साल या पाँच साल के लिए कंपनी का विजन क्या है, तो उनका ये कहना था कि जितना हम अभी रेवेन्यू कर रहे हैं दस हज़ार करोड़ का, अगले तीन साल से ढाई से तीन साल में हमने उतना मुनाफा करने का टारगेट रखा है। इस क्वार्टर में दो करोड़ का प्रॉफिट आया और अगर सोचिए कंपनी ढाई से तीन साल में दस हज़ार करोड़ का मुनाफा करने का लक्ष्य रखती है, तो फिर उस स्टॉक पर मैं आपको कह भी रहा था कि मैं सोमवार को अपने टारगेट रिवाइज करूंगा, जो हमारे सौ और एक सौ बीस रुपये के टारगेट हैं। अब मैं इन टारगेट को दो तरीके से रिवाइज करूंगा। एक तो मिनिमम टारगेट पहले 150 का तो है ही है इमीडिएटली, और दूसरा अब ये टारगेट इस तरह से है कि आपको इस स्टॉक को बजाय लेवल्स के या टारगेट्स के आपको इसे समय के हिसाब से रखना है और आपका कम से कम दो से तीन साल का होल्ड करने का नज़रिया होना चाहिए। तो ये बड़ी बातें निकल कर आई हैं जोमेटो को टॉप मैनेजमेंट से, जो पहला हिंदी इंटरव्यू हमने कल किया है उनका। जी
बिल्कुल, तो प्राइस टारगेट तो खैर एक जगह है ही और रिकमेंडेड प्राइस है ऑलरेडी डबल हो चुका है, बट वहां से भी अब और बड़ी तेजी है, बट टाइम टारगेट पे आ गया है, लंबी अवधि दो से तीन साल तो इसे होल्ड करना है, तो कॉन्फिडेंस काफी बड़ा है अनिल जी का मैनेजमेंट से बात करने के बाद, जैसा कहा नतीजों के बाद पहला इंटरव्यू है, फर्स्ट एवर हिंदी इंटरव्यू भी आप देख रहे हैं, एक झलक तो बनती है इस इंटरव्यू की जो अनिल जी ने ओवर द वीकेंड मैनेजमेंट के साथ किया है।
आप कंपनी को कहाँ तीन साल पाँच साल में कहाँ ले जाना चाहते हैं?
हमारा गोल है कि अभी टेन थाउजेंड करोड़ हमने रेवेन्यू किया है ढाई तीन साल में, जो कि काफ़ी स्ट्रेच, काफ़ी लंबा चौड़ा गोल है कि दस कि हम इतना प्रॉफिट करेंगे।
ऐसे क्या खास ट्रिगर्स इस क्वार्टर में थे जिन्होंने कंपनी को पहली बार प्रॉफिटेबल बनाया?
तो ग्रोथ अच्छी आई एक तो इस क्वार्टर में हमारा food delivery business sequentially quarter on quarter 11 percent grow किया, हर ऑर्डर से प्रॉफिट बढ़ता है, तो growth was more than expectation.
हम्म हम्म आप मतलब कितनी बार जोमेटो से ऑर्डर करते हैं अपने लिए फूड?
दिन में तीन बार।
हाँ, सीरियसली? और अक्षांत आप?
तीन या चार।
मैं दिन में एक बार,
ओके, अच्छा,
वन मील अ डे।
हिंदुस्तान के स्टार्टअप्स जितने हैं उनके आप पोस्टर बॉय हैं, सबको लगता है कि हमें भी एक दिन जोमेटो जैसी कंपनी बनानी है। आ, उनको एक क्या मैसेज, कैसे सक्सेसफुल हो वो, और दूसरा एक ऐसी क्या क्वालिटी है दीपिंदर गोयल में जो वो सीख सकते हैं?
काम कर लो, लाइक फोकस करो, गुड क्वालिटी काम करो, अच्छी वैल्यू क्रिएट करो कस्टमर्स के लिए, पार्टनर्स के लिए, और वैल्यूएशन और पैसा आ जाएगा।
तो बढ़िया इंटरव्यू रहा अनिल जी का ओवर द वीकेंड जोमेटो के मैनेजमेंट के साथ। थोड़ी झलक तो अनिल जी ने हमें दे ही दी और उनका कॉन्फिडेंस I am sure जैसा आप कमेंट्री सुनकर देख रहे हैं और बढ़कर ही आया है। पूरा इंटरव्यू आज सुबह 11 बजे आप देख सकते हैं सिर्फ और सिर्फ Zee Business पर।
अच्छा अनिल जी, और भी कई सारी चीज़ों की बात करनी है सर आपके साथ, जो इतना एक्शन हो रहा है ग्लोबल markets में। पिछले हफ्ते तो एक बार हमने देख लिया कॉन्फिडेंस थोड़ा हिला था ये डाउनग्रेड के बाद, उसके बाद लगातार तीन दिन अमेरिकी बाजार भी थोड़े कमजोर रहे हैं। पहले एक बार अमेरिकी बाजार और ग्लोबल markets पर आपका व्यू जानना चाहूंगा, क्योंकि इस हफ्ते उनके इन्फ्लेशन के भी डेटा आएंगे और फिर हमारे बाजार में बात करते हैं। सर कैसे देखना है आप ग्लोबल markets को इस नए हफ्ते में?
बिल्कुल दीप, और ग्लोबल markets का मैं आपको रिएक्शन दूं, एक्शन दूं, उससे साथ साथ एक चीज़ और बताना चाहता हूं। इस आज के सेशन में मैं आपको एक लोकल Indian markets और Indian markets के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो एडवाइजर्स हैं, उनके मूड का भी आपको एक एक्शन दूंगा, क्योंकि वीकेंड पर मैं कोलकाता में था और कोलकाता में एक नहीं दो नहीं मैंने पूरे तीन प्रोग्राम किए हैं और वहाँ से जो मैं एक फील लेके आया हूँ वो भी मैं आपको थोड़ी देर में बताऊंगा।
जी। जी।
बहुत इंटरेस्टिंग है बातें हैं वहाँ के पूरे इंडिया के मार्केट के बारे में जो मैं आपके सामने रखूंगा। लेकिन पहले आपका सवाल चूंकि जो ग्लोबल markets पर है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। देखिए, ग्लोबल markets में फिच की रेटिंग डाउनग्रेड आने के बाद से थोड़ा सा माहौल है ना तेजी का बन नहीं पा रहा है। मार्केट थोड़ा ऊपर आ रहे हैं लेकिन प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिख रही है। ये कमोबेश वैसे ही माहौल दिख रहा है जैसा हमारे बीस हज़ार के आसपास निफ्टी पहुंचा था और उसके बाद लगातार थोड़ी थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आती हुई दिख रही थी। सो सिमिलरली कोई खास ऐसी बड़ी वजह नहीं है जिसकी वजह से अमेरिकी बाजार लगातार तीसरे दिन कमज़ोर हो। हालांकि इस पिछले हफ्ते के दो शुरुआती दिन अच्छे मजबूत थे, उस वजह से वीकली लॉसेस बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन ओवरऑल अमेरिकी बाजार हल्के से कमज़ोर है, ऊपर के लेवल पर प्रॉफिट बुकिंग देख रहे हैं और सोलह सत्रह ट्रेडिंग सेशन एक तरफा बढ़ने के बाद किसी एक ट्रिगर की जो जरूरत थी वो ट्रिगर आता हुआ दिखा है। दो इंटरेस्टिंग डेटा आए हैं अमेरिका में शुक्रवार को। पहला डेटा यह आया कि भाई जो वहाँ के नौकरियों के जो नंबर्स हैं वो बहुत कम आए हैं। आ, वैसे देखा जाए तो अगर माफ़ कीजिए, बेरोजगारी के जो नंबर है काफ़ी कम आए। अगर बेरोजगारी के नंबर कम आते हैं तो इसका मतलब तो अच्छा ही है कि इकोनॉमी मजबूत है, लेकिन कहीं कहीं अमेरिकी बाजारों में फिर ये थोड़ा सा डर लगने लगा है कि ऐसे में हो सकता है फेड सितंबर के महीने में एक बार फिर से ब्याज दरें घटाएं। लेकिन उसके सामने वेज इन्फ्लेशन जो जो भी नौकरी करने वाले लोग हैं उनकी जो सैलरी या फिर उनके जो पैसे बढ़ते हैं वो मजबूत आते हुए दिखे हैं। सो I think बेरोजगारी आपकी रिकॉर्ड लेवल पर है, रिकॉर्ड लोएस्ट लेवल पर है, साढ़े तीन परसेंट के आसपास। वहीं लेकिन जिनके पास नौकरियां हैं उनकी थोड़ी सी ये भी बढ़ रही है सैलरी। इन दोनों फैक्टर को देखते हुए थोड़ा सा अमेरिकी बाजारों के मन में यह आया कि हो सकता है सितंबर के महीने में फेड के पास ब्याज दरें बढ़ाने के लिए अभी भी जगह है और उस वजह से अमेरिकी बाजार थोड़ा सा कमजोर होते हुए दिखे हैं। इसके अलावा और कोई खास बात है नहीं। तो मेरा ये समझना है कि एक हल्के फुल्के करेक्शन की जो ज़रूरत थी वो अमेरिकी बाजारों में एक तरफा तेजी के बाद आता दिख रहा है। अगर सोलह सत्रह ट्रेडिंग सेशन लगातार मजबूती का रुख दिखा है और तीन सेशन में अगर कमजोर हो तो हमें कंप्लेन नहीं करनी चाहिए। सो ग्लोबल में ऑल इज वेल और जितना डेढ़ सौ घटे हैं उसके सामने सौ तो आपका डाउ फ्यूचर ऊपर है जी, तो क्या टेंशन है, आराम से बढ़िया मस्त रहिए, कोई टेंशन नहीं।
चलिए, कोई टेंशन नहीं है, आराम से रहिए, मस्त रहिए। और सर कोई टेंशन हमने फ्राइडे को भी नहीं देखी थी। आ, अच्छी शुरुआत हुई बाजार की, एक हल्का फुल्का मूव आया डिप का, बट उसके बाद जो मूव रही और थ्रू द डे आपने अच्छे लेवल्स बाजार के होल्ड करे, वो कैसे देखना है जो फ्राइडे को हमारे बाजारों का कॉन्फिडेंस था, रिबाउंड जो दिखा था?
फ्राइडे की फ्राइडे की जो क्लोजिंग थी दीप, वो हमारे लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट थी। हम चाहते तो नीचे भी बंद हो सकते थे और उन्नीस पाँच सौ के नीचे वीकली क्लोजिंग देना खराब भी हो जाता, लेकिन उन्नीस पाँच सौ के आसपास और इसके हल्की सी ऊपर वीकली क्लोजिंग होना अच्छा है। हालाँकि बैंक निफ्टी में उतनी मजबूत क्लोजिंग नहीं मिल पाई, पैंतालीस हज़ार के ऊपर क्लोजिंग होती तो मजा ही आ जाता। और आपको याद होगा, मैं आपको कह भी रहा था कि अगर शुक्रवार को उन्नीस पाँच सौ पचास के ऊपर बंद हो तो कम से कम आपको ये कंफर्ट आ जाएगा कि उन्नीस तीन सौ का जो बॉटम बना है पिछले हफ्ते का वो आसानी से नहीं टूटेगा। सो निफ्टी में ये कॉन्फिडेंस आ रहा है कि उन्नीस तीन सौ के बॉटम को अब आप आसानी से नहीं तोड़ेंगे। लेकिन बैंक निफ्टी में पैंतालीस हज़ार के ऊपर की क्लोज मिलती तो ये कह सकते थे कि चौवालीस हज़ार तीन सौ के आसपास जो पिछले हफ्ते आपने बॉटम बनाया वो बिल्कुल भी नहीं तोड़ेंगे। तो बैंक निफ्टी में हल्का सा कॉन्फिडेंस और कंफर्ट की कमी है, पहली चीज। दूसरा है कि बैंक निफ्टी अभी भी बेहतर परफॉर्म करेगा, इसमें मुझे थोड़ा सा शक है, और वो शक इस बात को लेकर है, एसबीआई के बाद बीओबी भी कोई नंबर्स ऐसे मजबूत देता हुआ नजर नहीं आ रहा। On the face of it number आपको न एसबीआई के खराब दिखेंगे न बीओबी के, लेकिन इंटरनल्स में जाकर देखेंगे तो वो मजा नहीं है नंबर्स में जो इस प्राइस पर और इस लेवल पर आपको चाहिए। So I think bank Nifty को अब ये डिसाइड करना पड़ेगा कि उसे किसके दम पर ट्रेड करना है। वैसे देखा जाए तो वेटेज, इंपॉर्टेंस और प्राइस मूवमेंट प्राइवेट बैंक्स का ज़्यादा बेहतर होता है और वही डिसाइड करते हैं। सो आई थिंक अब एक वो खेमा ऐसा बनेगा जहां प्राइवेट बैंक्स वर्सेस सरकारी बैंक वाला मामला बनेगा और लोग इन नंबर्स के बाद सरकारी बैंक से प्राइवेट बैंक्स में शिफ्ट होने की कोशिश करेंगे। और प्राइवेट बैंक्स के चाहने वाले बहुत हैं, खासतौर से एफ आईज इन्वेस्टर्स में, वो कभी बेचते नहीं न बेचेंगे। सो आई थिंक एक शिफ्टिंग जरूर हो सकती है कि एक अच्छे रनअप के बाद S B I, B O B जैसे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है और ये प्रॉफिट बुकिंग या तो बैंकिंग शेयरों को थोड़ा सा ढीला रखेगी और अगर मजबूत रखेगी तो प्राइवेट बैंक्स को। तो ये एक ट्रेड बनता हुआ दिखेगा जिस पर आपको फोकस करना है। अदरवाइज फ्राइडे की रिकवरी हमारे बहुत काम की है, मजबूत रिकवरी है और कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाली भी। जी।
हम्म तो चलिए ये एक अच्छी बात है, एक रिकवरी आई है, कॉन्फिडेंस थोड़ा बढ़ना भी चाहिए, बैंक्स भी फोकस में रहने वाले हैं। और अनिल जी, ओवर द वीकेंड इतने सारे नंबर्स आए हैं, उसकी आपके रिव्यू भी है, कई सारे स्टॉक ऑफ द डे भी हैं, तो आइए पहले एक बार आज की स्ट्रैटेजी समझा दे सर, फिर बाकी चीजों की बात करते हैं।
आज की स्ट्रेटेजी सिंपल है दीप, कोई खास ऐसा आ, बहुत चिंता करने की बात नहीं। शुक्रवार को सुबह हम बात कर रहे थे कि मुझे एक दो ट्रेडिंग सेशन ऐसे चाहिए जहां पर अच्छी वॉलेटिलिटी बन जाए, इंट्राडे में दो तीन बार लोगों के स्टॉप लॉस तेजी और मंदी दोनों की तरफ ट्रिगर है, ट्रिगर हो जाए। आप सोचो कि तेजी होने वाली है और अचानक से प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, आप सोचो कि ब्रेक ब्रेकडाउन होने वाला है और मार्केट जोर से घुसेगा और वहीं से घूम जाए। अगर इस तरह के एक दो ट्रेडिंग सेशन मिल जाए तो आपकी बेस और बॉटम फॉर्मेशन की प्रोसेस बन जाए आराम से। थोड़ा सा संकेत मिला है शुक्रवार को, पूरा नहीं, जितना मैं वॉलेटिलिटी चाहता था, उतार चढ़ाव चाहता था, उतना हुआ नहीं। लेकिन खाली मेरे चाहने से क्या होता है, मार्केट तेजी का मूड में है, बुल मार्केट है, लोग नीचे में खरीदने का मौका देख रहे हैं। और इस मार्केट की सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है, गिरता इसलिए नहीं है कि एक दिन कमज़ोर होते ही सबको लगता है कि मंदी शुरू हो गई है और सबको बेचना है। पिछले हफ्ते भी हम यही बात कर रहे थे कि पिछले मंडे और आज की आप सिमिलर सिचुएशन देख लीजिए। पिछले मंडे जब हम आए थे, शुक्रवार को ख़राब बाजार के बाद आए थे, और मैं यही कह रहा था कि स्ट्रीट पे 10 में से 8 लोगों सबको आप पूछेंगे सबका मूड मंदी का है, अरे बस टॉप हो गया, 20,000 पार नहीं करेगा। अगर हो सकता है 20,000 पार ना करे, समय लगाए, टाइम लगाए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि कोई 18,000 हो जाने वाला है। सो आई थिंक वो एक जो कॉन्सेंसस हो जाता है, एक या दो दिन बाजार नहीं चले, सबको हर रोज बाजार को हरे निशान में और ऊपर ही बंद होते हुए देखना है, जो कि पॉसिबल है नहीं। और यही वजह कि तुरंत शॉर्ट्स बनते हैं। एक और चीज़ जो दीप आजकल हो रही वो ये machine trades, high frequency trade ज़्यादा होने लगे हैं और उसमें पोजीशन इतनी तेज़ी से बदलती है, तेज़ी और मंदी दोनों ही की तरफ। थोड़ा सा घटा आपको कॉल राइटर्स कूद कूद कर आते हुए दिखेंगे, थोड़ा सा बढ़ेगा पुट राइटर्स आ जाएंगे। सो वो सारी जो चीज़ें हो रही ना, वो बाजार को बहुत बढ़ने से और बहुत घटने से रोक रही है। जैसे आप सोचते हैं ज़्यादा घटेंगे, आप पुट कॉल रेशियो पर ओवरसोल्ड हो जाते हैं, सब लोग मंदी में आ जाते हैं, मार्केट फिर ऊपर हो जाता है। सो आई थिंक इस हफ्ते भी आपको यही देखना है। सो अब इस हफ्ते दो लेवल में आपको बता दूं जो बड़े इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ऊपर और नीचे की तरफ। पहले नीचे के लेवल बता दूं निफ्टी पर। अगर आप 19,200, 19,300 के नीचे जाकर ट्रेड करते हैं तो ही रिस्क है, अदरवाइज एक रनिंग करेक्शन 3% का आपको जो मिलना था 20,000 से 19,300 का मिल गया, एंजॉय, बहुत बढ़िया करेक्शन, लाइफ एंजॉय कीजिए। सो जब तक 19,300 के नीचे बंद ना हो निफ्टी, चिंता करने की जरूरत आपको है नहीं। अब आइए बैंक निफ्टी, चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार दो सौ बैंक निफ्टी के लिए मजबूत सपोर्ट का काम करेगा। और अगर 44,000 के नीचे बंद होता है बैंक निफ्टी या चौवालीस दो सौ के नीचे आज बंद होता है और वैसे 44,000 के नीचे बंद होता है तो ही आपको तनाव लेना है, अदरवाइज आप लाइफ एंजॉय कीजिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो आपको पता है कि रिस्क कितनी है, 19,300 और 44,200 ये आज के लिए आपके लिए। और जो पोजिशनल ट्रेड करें थोड़ा सा वो 19,200, 44,000 इन लेवल्स पे नज़र रखें। ऊपर उन्नीस छह सौ पचास, उन्नीस सात सौ पचास को पार करने में आएगा हमें पसीना, ठीक है। और यहाँ पर आकर प्रॉफिट बुकिंग आती दिखेगी। उन्नीस सात सौ पचास को जिस दिन आप पार करके टिक कर बंद हो जाएंगे, आप समझ लिए 20,000 के पार भी निकलेंगे, नया हाई बनाकर थोड़ा और ऊपर जाएंगे। सो उन्नीस सात सौ पचास के ऊपर जाएं तब आपको एक्शन लेना है, ठीक है, तेजी का भरपूर। और वही हाल बैंक निफ्टी का पैंतालीस पाँच सौ, पैंतालीस सात सौ की लेवल है, लगभग इसके आसपास की वो बड़ी रुकावट है। और एक बार इसको पार करके पैंतालीस सात सौ, आठ सौ के ऊपर बैंक निफ्टी टिकता है तो फिर आपको नए लाइफ हाई की तरफ बैंक निफ्टी भी बढ़ता हुआ दिखेगा। ये आपको लेवल्स ध्यान में रखकर चलने हैं। तो सिंपल इन लेवल्स पर करिए फोकस। जी जी
चलिए, तो कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स अनिल जी ने आपको दे दिए हैं जिसके ऊपर अगर बाजार रहता है तो फिर कोई परेशानी, कोई चिंता की बात नहीं है। आइए सर, फिर आज का सेटअप संकेत समझाएं।
ग्लोबल संकेत मैंने नेगेटिव से न्यूट्रल साइड पर रखे हैं। एफ आई के संकेत पॉजिटिव साइड पर ज़्यादा है, घरेलू फंड्स के संकेत भी न्यूट्रल से थोड़े पॉजिटिव साइड पर हैं, एफ एन ओ के संकेत न्यूट्रल है, सेंटीमेंट न्यूट्रल से हल्का सा पॉजिटिव है और ट्रेंड पॉजिटिव है। तो आज के संकेत मिले जुले हैं, लेकिन पॉजिटिव साइड पर ज़्यादा है, नेगेटिव साइड पर कम है। नेगेटिव स्पेसिफिकली एक ही है ग्लोबल, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि डाउ फ्यूचर्स आपको 100 पॉइंट की मजबूती दिखा रहे हैं। ऐसे में लेवल्स बता दूं आज के लिए सपोर्ट जोन का है। निफ्टी उन्नीस हजार तीन सौ पचासी, उन्नीस हजार चार सौ पैंतीस, ये है आपके लिए पहला सपोर्ट जोन निफ्टी पर। इस पर करना है फोकस और इस रेंज में आने पर ही आपको खरीद लेना है। तो आज दीप थोड़ा सा स्ट्रेटेजी में हम बदलाव जो कर रहे हैं वो ये कि आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर नहीं, निफ्टी में पहले सपोर्ट लेवल पर ही खरीदारी कर लेनी है निफ्टी में, ठीक है। अब आइए इसके नीचे उन्नीस तीन सौ, उन्नीस तीन सौ पचास बहुत ही मजबूत खरीदारी की जगह, वो लेवल आसानी से आने वाला है नहीं। बैंक निफ्टी और सॉरी निफ्टी हायर जोन उन्नीस पाँच सौ पचहत्तर, उन्नीस छः सौ पचास, आज इस रेंज में जाकर हम देखेंगे और कितनी ताकत है, फॉलो अप खरीदारी कितनी आती है, शॉर्ट कवरिंग कितनी आती है और उसको पार करके आगे बढ़े तो उन्नीस हज़ार छः सौ पचहत्तर, उन्नीस सात सौ पचास ये स्ट्रॉन्ग सेल जोन है। यहाँ पर आपको अपनी लॉन्ग पोजीशन में प्रॉफिट बुक करके शॉर्ट पोजीशन भी ज़रूर बनानी चाहिए। बैंक निफ्टी उन्नीस पाँच सौ, माफ़ कीजिए, चौवालीस पाँच सौ पच्चीस, चौवालीस छः सौ पच्चीस पहली सपोर्ट जोन है बैंक निफ्टी के लिए और इसके अगर नीचे आते हैं तो चौवालीस हज़ार दो सौ पचहत्तर से लेकर चौवालीस हज़ार चार सौ स्ट्रॉन्ग बाय जोन आपके लिए निकल कर आता है बैंक निफ्टी पर। ऊपर की तरफ पैंतालीस हज़ार पचहत्तर, पैंतालीस हज़ार दो सौ पच्चीस, ये डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है आपके लिए, पहली रुकावट की रेंज। इसके पार निकलना होगा मुश्किल, अगर निकले तो पैंतालीस हज़ार तीन सौ से लेकर पैंतालीस हज़ार चार सौ पचास आपके लिए स्ट्रॉन्ग सेल जोन है बैंक निफ्टी पर। इन पर रखना है आपको फोकस। जी दीप
सर, तो ये तो बड़े लेवल्स और इंपॉर्टेंट जोन्स आज की आ गई। सर, फ्राइडे की रिकवरी में थोड़ा पुट कॉल रेशियो बढ़कर आया, थोड़ी एफआईएस की पोजीशनिंग भी 40 परसेंट से 44 परसेंट हो गई है, कैसे समझना है सर इसे?
थोड़ी सी शॉर्ट कवरिंग हुई है और उस शॉर्ट कवरिंग का आ, के कारण ये सारा होता हुआ दिखा है। तो एफ आई की तरफ से आ, थोड़ा सा वायदा कारोबार में कैश में हल्की फुल्की बिकवाली का आंकड़ा है, लेकिन एफ एन ओ के डेटा है वो दीप काफ़ी मजबूत है। मैं यहीं पर आपको एफ आई और लोकल फंड्स के डेटा रखना चाहता हूँ। 500 करोड़ के आसपास की कैश मार्केट की बिकवाली एफ आई की, इन दिनों का छोटा आंकड़ा दिखा है शुक्रवार को तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ की खरीदारी लोकल फंड्स की तरफ से है, वो ठीक है। लेकिन असली आंकड़े जो है आपको देखने चाहिए वो इंडेक्स फ्यूचर्स के और स्टॉक फ्यूचर्स के। इंडेक्स फ्यूचर्स में आप देखिए करीबन 1100 करोड़ की खरीदारी, स्टॉक फ्यूचर्स में करीब 1950-2000 करोड़ की दमदार खरीदारी, यानी कि नेट नेट स्टॉक्स में 1400 करोड़ की खरीदारी की है और नेट नेट 1100 करोड़ की खरीदारी की है। इसीलिए मैंने एफ आई के डेटा को आपको खरीदारी की तरफ रखे हैं, तो ये बड़ा इंटरेस्टिंग दिखा। तो एफ आई के नंबर्स आपका कॉन्फिडेंस बढ़ाने वाले हैं, तो ये सारे आपके लिए एफ आई के नंबर है। बाकी पुट कॉल रेशियो कंफर्टेबल है, थोड़ा सा बढ़कर आए, आना भी चाहिए, लेकिन थोड़ा सा आपके लिए अभी भी कोई ऐसी खास चिंता की बात नहीं है और विक्स भी कंट्रोल में है। जी।
लिए सर, तो कोई चिंता की बात नहीं है, डेटा ठीक है, सपोर्टिव है। मौजूदा पोजीशंस के लिए कौन से स्टॉप लॉसेस रखें सर?
स्टॉप लॉस दीप उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पर आप ये स्टॉप लॉस रख सकते हैं निफ्टी पर, और बैंक निफ्टी पर चौवालीस हज़ार पाँच सौ का रख सकते हैं, जिनको थोड़ा दूर लगाना हो चौवालीस दो सौ पचास करके, लेकिन मुझे नहीं लगता कि इतना दूर रखना चाहिए। चौवालीस हज़ार पाँच सौ का स्टॉप लॉस काफ़ी है आज के लिए। शॉर्ट साइड पर आपके लिए स्टॉप लॉस इंटरेस्टिंग है। वैसे तो उन्नीस पाँच सौ पचास शुक्रवार का था, <coughs> माफ़ कीजिएगा, आज आप उसके ही ऊपर खुल रहे हैं, तो अगर आपको छोटा स्टॉप लॉस रखना है उन्नीस पाँच सौ पचास, ठीक है, और अगर आपको बड़ा स्टॉप लॉस रखना है तो आप रखिए उन्नीस सौ पचास का इंट्राडे और क्लोजिंग बेसिस पे। ओके, अब बैंक निफ्टी पे जो छोटा स्टॉप लॉस होगा वो होगा पैंतालीस हज़ार दो सौ का, बड़ा पैंतालीस पाँच सौ का आता है, इतना दूर का रखना नहीं चाहिए। तो मेरे ख्याल से पैंतालीस हज़ार दो सौ का स्टॉप लॉस ही काफ़ी है ये आपके लिए आज के लिए। जी
चलिए सर, तो ये तो सारे स्टॉप लॉसेस हो गए। नई पोजीशंस कैसे बनाए आज?
खरीदना है आ, निफ्टी, और निफ्टी खरीदने के लिए आपका स्टॉप लॉस होगा उन्नीस हज़ार तीन सौ पचास का। आ, जो बढ़िया जगह है खरीदारी करने के लिए दीप निफ्टी वो है उन्नीस तीन सौ पचासी से उन्नीस चार सौ पैंतीस। ये बेस्ट रेंज दे रहा हूँ, I don't know आए ना आए, अगर आए तो आपको इस रेंज में छोड़ना नहीं है, पकड़ ही लेना है एक बार, इस रेंज में पक्का खरीदना है। आएगा नहीं वैसे मुझे पता है। उन्नीस तीन सौ पचास आपका स्टॉप लॉस है। टारगेट मैं आपको बता दूं उन्नीस हज़ार पाँच सौ पचास, उन्नीस हज़ार छह सौ दो छोटे टारगेट हैं, छह सौ पचास, छह सौ पचहत्तर दो मीडियम टारगेट, सात सौ पच्चीस, सात सौ पचास तक के फाइनल टारगेट के लिए करनी है आपको खरीदारी। ठीक है, बेचना चाहते हैं जरूर शौक फरमाए। उन्नीस छह सौ पचास से उन्नीस सात सौ पचास की रेंज में टुकड़ों टुकड़ों में बेचें, दो तीन टुकड़ों में आराम से बेचें। आज की स्ट्रेटेजी वही रखनी है आपको, दो तीन टुकड़ों में खरीदना है, दो से तीन टुकड़ों में बेचना है, एक ही बार में पूरी पोजीशन नहीं ले लेनी है। और अगर एक ही बार में आप पूरी पोजीशन लेना चाहते हैं तो ट्रेडिंग रेंज के ऊपरी या निचले सिरे पर ही ले, बीच में एक ही बार में पोजीशन ना लें, बीच में रेंज में अगर ले रहे हैं तो टुकड़ों टुकड़ों में लीजिए, वो ज़्यादा ठीक रहेगा। सो ये सौ पॉइंट की रेंज है, बेचने के लिए उन्नीस आठ सौ का रहेगा आपका स्टॉप लॉस। टारगेट जो बनेंगे वो उन्नीस छः सौ, उन्नीस पाँच सौ पचास दो छोटे टारगेट, पाँच सौ पच्चीस और पाँच सौ दो मीडियम टारगेट, उन्नीस चार सौ पच्चीस, उन्नीस चार सौ पैंतीस और उन्नीस तीन सौ पचासी बड़े टारगेट के लिए करनी है आपको बिकवाली। बैंक निफ्टी बता दूं अब।
ओके जी सर,
बैंक निफ्टी दीप एक मैंने बड़ी एम्बिशियस रेंज रखी है जो आनी तो नहीं चाहिए, लेकिन बैंक निफ्टी है कुछ भी कर सकता है। बीओबी के रिजल्ट्स बैंक ऑफ बड़ौदा कितने मजबूत है नहीं रहे, एसबीआई पे डाउनग्रेड्स है। सो मैंने कहा लिख के तो दे दूं आपको, अगर जरूरत पड़े तो यूज कर लेना, नहीं तो कोई बात नहीं। चौवालीस चार सौ, चौवालीस पाँच सौ पच्चीस ये एक एंट्री पॉइंट हो सकता है बैंक निफ्टी में आपके लिए, अगर नीचे आता है तो चौवालीस हजार दो सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ। ठीक है, टारगेट चौवालीस छः सौ पच्चीस, चौवालीस सात सौ दो छोटे टारगेट हैं। आठ सौ पच्चीस, नौ सौ पच्चीस, आठ सौ पचहत्तर, आठ सौ पच्चीस, आठ सौ पच्चीस, आठ सौ पचहत्तर और नौ सौ पच्चीस, ये तीन बड़े मीडियम टारगेट इसके लिए करनी है आपको खरीदारी। लेकिन चूँकि चांस कम लगता है और आप बंद भी काफ़ी अच्छे मजबूत हुए हैं चौवालीस आठ सौ पचहत्तर के आसपास, तो एग्रेसिव ट्रेडर्स के तौर पर आप खरीदारी कर सकते हैं बैंक निफ्टी में चौवालीस पाँच सौ के स्टॉप लॉस के साथ। चौवालीस पाँच सौ आपका शुक्रवार का लो है, चौवालीस पाँच सौ इक्कीस का उसके ठीक नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है, खरीदना है। टारगेट क्या बनेगा? पैंतालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार पचहत्तर, एक सौ पच्चीस, तीन छोटे टारगेट हैं। एक सौ पचहत्तर, तीन सौ तक के और टारगेट और उसके बाद पैंतालीस पाँच सौ तक की यात्रा बैंक निफ्टी कर सकता है। इन टारगेट्स के लिए आपको बैंक निफ्टी में करनी है खरीदारी। अब आइए जो महानुभाव बैंक निफ्टी बेचना चाहते हैं उनके लिए भी मेरे पास है स्ट्रेटजी। पैंतालीस एक सौ से पैंतालीस तीन सौ की रेंज में आप बेचिए, पैंतालीस पाँच सौ का होगा आपका स्टॉप लॉस। टारगेट जो बनेगा पैंतालीस हज़ार और चौवालीस हज़ार नौ सौ पच्चीस, दो छोटे टारगेट हैं। चौवालीस आठ सौ पचहत्तर, चौवालीस आठ सौ पच्चीस दो मीडियम टारगेट, चौवालीस सात सौ, छः सौ पच्चीस और पाँच सौ पच्चीस के फाइनल टारगेट के लिए। बैंक निफ्टी में भी दीप खरीदारी और बिकवाली की राय, राय जो है वो टुकड़ों टुकड़ों में है, धीरे धीरे आराम से करिए, मूड माहौल को देखकर एक साथ पूरा बड़ा ट्रेड न लें। मैं वो बाजार में थोड़ी वॉलेटिलिटी चाहता हूँ और इसीलिए मैं एक साथ ट्रेड लेने की राय नहीं दे रहा हूँ। आज टुकड़ों टुकड़ों में लीजिए, नहीं तो कई बार मैं बोलता हूँ कि इस रेंज में आए, इस लेवल पे आए तो पक्का छोड़ना मत। आज वो वाली बात नहीं है, आपको लेवल से लेना है, लेवल से देना है, आराम से। जी
बिल्कुल, लेवल्स को रिस्पेक्ट करिए और वहीं से ट्रेड बनाइए। बैन लिस्ट एक दिन बाहर जाने के बाद वापस बैन में आ चुका है इंडिया बुल्स हाउसिंग और साथ ही जीएनएफसी, हिंदुस्तान कॉपर और पीरामल एंटरप्राइजेस, ये तो बैन में बने ही हुए हैं। चार स्टॉक्स आज बैन में रहेंगे। आ, कोई डेटा का नजर सर वायदा कारोबार से?
वायदा कारोबार में दीप 19,500 मेक और ब्रेक लेवल है, जिसपे पुट और कॉल दोनों में 50-50 लाख शेयरों के आसपास का ओपन इंटरेस्ट है। नीचे में उन्नीस चार सौ हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, ऊपर में उन्नीस छः सौ हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट कॉल्स में है। तो ये 200 पॉइंट की रेंज है, उन्नीस छः सौ के पार निकल कर टिके तो शॉर्ट कवरिंग खरीदारी का सपोर्ट मिलेगा। उन्नीस पाँच सौ के नीचे ट्रेड करना शुरू करेंगे तो कमजोरी बढ़ेगी, तब आप उन्नीस चार सौ के लिए रास्ता खोलते हैं। उन्नीस छः सौ के पार निकल कर टिके तो उन्नीस सात सौ तक का रास्ता आप खोल सकते हैं। ये है आपके लिए वायदा कारोबार के डेटा निफ्टी के और बैंक निफ्टी के। Despite Monday data not worth discussing.
चलिए तो बढ़िया है, उन्नीस पाँच सौ के ऊपर की क्लोजिंग है, फिर भी कोई ऐसे बड़े लेवल्स के मूव नहीं दिख रही है। आइए फिर ढेरों स्टॉक्स पर आज एक्शन होने वाला है। अनिल जी ने कई सारे स्टॉक्स आपके लिए करें आइडेंटिफाई। पहले बिगुल stock of the day. Sir आज तो लंबी लिस्ट है स्टॉक्स की, फोकस की, बताएँ कौन से स्टॉक्स आपने आइडेंटिफाई करें हैं?
जितने चाहिए होते हैं दीप, सबसे पहले भेल के फ्यूचर्स में बिकवाली करने की राय और नंबर्स हर एक पैरामीटर पर काफ़ी कमज़ोर आते हुए दिखे हैं भेल के।
ऑपरेटिंग लॉस तीन सौ चौंसठ करोड़ का है, लॉस साढ़े तीन सौ करोड़ का है। मतलब किसी भी तरीके से आप देखें तो भेल में आपको नंबर्स बहुत ही ख़राब नजर आएंगे और इसके दम पर पिटाई होना तय है। हालांकि स्टॉक नतीजे के पहले थोड़ा ठंडा रहा है, शुक्रवार को दो परसेंट नीचे बंद हुआ है, पिछले चार पाँच ट्रेडिंग सेशन में चार एक परसेंट घटा भी है, फिर भी मुझे लगता है थोड़ा और घट सकता है। ऑर्डर बुक ठीक है एक लाख करोड़ के आसपास के, लेकिन बाकी पैरामीटर्स पर और जिस तरह से कॉस्ट बढ़ती हुई दिखी है, खर्चे बढ़ते हुए दिखे हैं, मुझे लगता है स्टॉक थोड़ा कमज़ोर हो सकता है। अब यही कि कैपिटल गुड्स शेयरों में, डिफेंस से रिलेटेड शेयरों में थोड़ी बहुत खरीदारी निचले स्तरों पर, पावर से रिलेटेड शेयरों में तो थोड़े निचले स्तरों पर खरीदारी तो आएगी, गैप से न खुले, मौका मिले तो बेचिए। एक सौ एक के स्टॉप लॉस के साथ छियानवे और चौरानवे के टारगेट, ये सारे हैं फ्यूचर्स के लेवल। तो पहला स्टॉक है आपका भेल। दूसरा है बैंक ऑफ बड़ौदा के फ्यूचर्स में बिकवाली करने की राय। नंबर्स हर एक पैमाने पे उम्मीद से थोड़े से कमज़ोर दिख रहे हैं, इंटरनल्स थोड़े से वीक है, मार्जिन सवा तीन परसेंट के आसपास आए, नेट इंटरेस्ट मार्जिन और मैनेजमेंट ने गाइडेंस दिया थ्री पॉइंट थ्री परसेंट के आसपास मेंटेन करने की कोशिश करेंगे, लेकिन स्लिपेजेस प्रोविजनिंग थोड़ी सी बढ़ती हुई दिखी है। एसबीआई के आज सारे डाउनग्रेड्स ही आए हैं, बैंक ऑफ बड़ौदा भी मुझे लगता है थोड़ा और प्रेशर में रह सकता है। हालांकि थोड़ा सा बैंक ऑफ बड़ौदा कमज़ोर तो हुआ था पिछले कुछ दिनों में, लेकिन वो उसमें ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कंट्रीब्यूशन बैंक निफ्टी का है कमज़ोर होने का, उस वजह से नीचे आया, तो मुझे लगता है थोड़ा और कमज़ोर होगा। दो सौ के स्टॉप लॉस के साथ बेचा जा सकता है एक सौ पचासी और एक सौ अस्सी के दो टारगेट के लिए। तो दूसरा स्टॉक है बैंक ऑफ बड़ौदा, और ऐसा लग रहा है मुझे बी लेटर वालों के लिए दिन ज़्यादा ठीक दिख नहीं रहा। तीसरा स्टॉक है दीप, बालकृष्ण इंडस्ट्रीज के फ्यूचर्स में यहाँ पर भी बिकवाली करने की राय, जहाँ एक और दूसरी टायर कंपनियों के दमदार नतीजे आते हुए दिख रहे हैं। बालकृष्ण के नंबर थोड़े से ढीले हैं हर एक पैरामीटर पर, रेवेन्यू नीचे है उम्मीद से, एबिटा नीचे है, प्रॉफिट नीचे है, वॉल्यूम ग्रोथ 19 परसेंट, उन्नीस परसेंट कम होकर आई है। खाली एक मार्जिन जरूर है जो पौने बाईस परसेंट से पौने तेईस परसेंट, एक वही अच्छा है। रियलाइजेशन डेढ़ परसेंट तिमाही दर तिमाही घटा है, वॉल्यूम उन्नीस परसेंट साल दर साल घटे हैं। तो बालकृष्णा इंडस्ट्रीज भी मुझे लगता है कि कमज़ोर हो सकता है। और बी लेटर के साथ ही रहते हुए एक ब्रिटानिया के फ्यूचर्स में भी बिकवाली करने की राय है। ब्रिटानिया में भी जो नंबर्स हैं कमज़ोर दिख रहे हैं, वॉल्यूम ग्रोथ काफ़ी ढीली आई, फ्लैट रही है वॉल्यूम ग्रोथ, जबकि हमारा अनुमान था छः परसेंट के आसपास की वॉल्यूम ग्रोथ रहनी चाहिए, तो उस हिसाब से कमज़ोर है। बस सिर्फ यही कि थोड़ा सा रिजल्ट के पहले स्टॉक पिटा हुआ है, पिछले चार पाँच दिनों में दो परसेंट घटा हुआ है स्टॉक, तो इसलिए थोड़ा सा रिजल्ट के पहले शॉर्ट बने तो बड़ा गैप से खुले तो ब्रिटानिया अपना बेचे, लेकिन उसके बावजूद ब्रिटानिया के रिजल्ट कमज़ोर हैं। आगे थोड़ा सा मामला ढीला दिख रहा है, रॉ मटेरियल प्राइस इनकी कम तो हुई है कमोडिटीज़ के दाम घटने से, लेकिन उसके बावजूद कंपटीशन बढ़ रहा है और प्राइस कट लेना पड़ रहा है कंपनी को। तो नतीजे में ऐसा कुछ भी मुझे एक्साइटेड नहीं दिख रहा है कि रिजल्ट्स के पहले स्टॉक थोड़ा वीक होने के बावजूद कूद कर आप खरीदें। तो मेरे को लगता है दो एक परसेंट के आसपास की कमजोरी ब्रिटानिया में बन सकती है आपके लिए, और ऐसे में 4830 के स्टॉप लॉस के साथ आप बिकवाली कर सकते हैं।
4750 और 4720 के टारगेट के लिए। लेकिन बी लेटर से हटकर एक और स्टॉक है सी लेटर का, जहां पर बिकवाली करने की राय है और वो है सिप्ला। सिप्ला के फ्यूचर्स में बिकवाली करने की राय बारह सौ पच्चीस रुपये के स्टॉप लॉस के साथ ग्यारह सौ पचहत्तर और ग्यारह सौ पचास दो टारगेट के लिए। रिजल्ट के बाद सिप्ला में बड़ी तेजी बनती हुई दिखी थी। बाद में ये भी खबरें आई कि प्रमोटर्स एग्जिट कर रहे हैं। ये सारी खबरों के बीच में सिप्ला बड़ा ऊपर नीचे हुआ, लेकिन वीकेंड पर जो खबर आई थोड़ी सी झटका देने वाली है। यूएसएफडीए का एक्शन हुआ इनके इंदौर पीतमपुर प्लांट पर और उन्होंने यहाँ पर थोड़ी सी आपत्तियाँ, वो कहते हैं ऑफिशियल एक्शन इनिशिएट किया है, उसका असर पड़ेगा। ज़्यादा गैप से खुल जाए तो ना बेचें। उसकी रीज़न ये है कि फार्मा शेयरों में खरीदारी का माहौल है, थोड़ा नीचे से खरीदारी आ सकती है। इनफैक्ट दीप आज एक बढ़िया ट्रेड बन सकता है। हालांकि लुपिन पे भी ज़्यादातर डाउनग्रेड्स आए हैं आज, लेकिन मुझे लगता है कि लुपिन बाय सिप्ला सेल ये एक बढ़िया ट्रेड बन सकता है अगर किसी को पेयर ट्रेड बनाना हो। और दोनों में अगर लुपिन में ज़्यादा गैप अप ओपनिंग ना मिले और सिप्ला में ज़्यादा गैप डाउन ओपनिंग ना मिले, अगर किसी को फार्मा में एक अच्छा पेयर ट्रेड करना है तो शॉर्ट सिप्ला लॉन्ग लुपिन भी आज के लिए बन सकता है। जी दीप।
बिल्कुल, तो चलिए बी लेटर के स्टॉक्स के लिए तो आज खराब दिन होने वाला है। एक सिप्ला भी उसमें रोल कर दिया, बट ज़्यादातर कमजोर नतीजों का ही रिएक्शन और खबरों का भी आपको इंपैक्ट आते हुए दिखेगा। बट कुछ नंबर्स भी हैं जिसका एनालिसिस की है अनिल जी ने, आइए एक बार रिजल्ट रिव्यू भी ले लेते हैं। बताएं सर।
आज का एकमात्र बढ़िया मजबूत नतीजा वो है बलरामपुर चीनी। हर एक पैरामीटर पर बहुत मजबूत परफॉर्मेंस आती है। देखिए शुगर शेयरों के रिजल्ट्स दमदार आ रहे हैं और बलरामपुर चीनी ने भी हर एक पैरामीटर पर दोनों ही इनके शुगर और डिस्टिलरी दोनों ही सेगमेंट ने दमदार प्रदर्शन किया है, जहां पर अच्छी ग्रोथ भी आई है और साथ ही रियलाइजेशंस भी बढ़कर आए हैं। तो आई थिंक ये एक अच्छा स्टॉक है जहां पर एक्शन बन सकता है। आ, मेरे ख्याल से बैन में नहीं होना चाहिए जहाँ तक मुझे ध्यान में है। तो अगर बैन में नहीं है तब तो अच्छी बात ही है, सीरीज़ की शुरुआत ही है इसलिए बैन में शायद ना हो, लेकिन ये एक बढ़िया रिजल्ट्स हैं जहाँ पर आपको फोकस करना चाहिए। बलरामपुर चीनी मेरे ख्याल से एक अच्छा मजबूत रिजल्ट वाला स्टॉक हो सकता है, इस पर फोकस करें। जी।
चलिए, तो बलरामपुर चीनी एक बी लेटर का स्टॉक, बट यहां पर रिजल्ट्स अच्छे हैं, पॉजिटिव रिएक्शन आपको आते हुए दिख सकता है। हालांकि फ्राइडे को भी थोड़ा एक्शन में ही था ये काउंटर। आइए फिर बाकी नतीजों की भी बात करते हैं और फिर हमारे मेहमान भी जुड़ने के लिए तैयार हैं। उससे पहले हमारी टीम है तैयार, अरमान, कुशल और साथ ही आशीष। अरमान मॉर्निंग, बताएं ट्रिगर्स और खबरें कौन सी लेकर आए हैं?
जी गुड मॉर्निंग। कई सारे नतीजे भी हैं और ट्रिगर्स भी हैं। नतीजों में अगर आप बात करें सबसे पहले एफ एंड ओ में Godrej consumer products, Ramco cement, Tata chemicals, Torrent pharma, G N F C और उसके साथ इंडिया सीमेंट्स के नतीजे आपको आते हुए दिखेंगे। रेड गेन ट्रेवल टेक्नोलॉजी जहां पे बोर्ड बैठक में नतीजों के साथ साथ फंड जुटाने पर विचार किया जाएगा। गो फर्स्ट एनसीएलटी में टिकट रिफंड की याचिका पर सुनवाई होनी है और बीएसई में आज लगभग 299 स्टॉक्स जो हैं उनका प्राइस बैंड चेंज होगा, जिसमें अगर आप 5 टू 20 परसेंट होगा जिसमें मजगांव डॉक है, 10 टू 20 परसेंट जिसमें टेगा, वेदांत फैशन, क्लीन साइंस आदि जैसी कंपनियां हैं और 5 से 10 परसेंट में आपको नागार्जुन फर्टिलाइजर्स, अपोलो माइक्रो और आदि जैसी कंपनियां वहाँ पे आती हुई दिखेगी। आईपीओ के हिसाब से यथार्थ हॉस्पिटल, उसके आईपीओ की लिस्टिंग होने वाली है।
और आईपीओ अपडेट्स में अगर आप बात करें तो कौन कॉनकॉर्ड बायोटेक जिनका डे टू है आज, उनका पहले दिन का सब्सक्रिप्शन लगभग 58 परसेंट के आसपास बढ़ता हुआ दिखा है, जिसमें रिटेल लगभग 72 परसेंट और एनआईआई लगभग पूरा बढ़ता हुआ दिखा है। और S B F C S B F C bank की बात करें जिनका आज डे थ्री है, ओवरऑल सब्सक्रिप्शन अभी तक सात गुना से ज़्यादा आता हुआ दिखा है, रिटेल का लगभग पाँच गुना, एनआईआई का लगभग तेरह गुना और क्यूआईबी का लगभग सात गुना के आसपास।
ओके, तो ये है आपके लिए आईपीओ अपडेट्स भी और नई लिस्टिंग है जिस पर थोड़ी देर में अनिल जी भी आपको अपनी राय देने वाले हैं। कुशल, मॉर्निंग बताएं, नतीजों से करिए शुरुआत।
मॉर्निंग दीपा, नतीजों में सबसे पहले तो आईडीएफसी लिमिटेड है, यहाँ पर नंबर्स अच्छे दिख रहे हैं। टोटल इनकम करीबन 34 परसेंट ग्रो करी है, साथ ही मुनाफे में भी साढ़े चार परसेंट तक का उछाल हमें आता हुआ दिखा है। जहां तक कैश सेगमेंट का सवाल है, सीई इन्फो सिस्टम्स यहाँ पर नंबर्स मिले जुले दिख रहे हैं, मार्जिन्स डिप हुए हैं 46.1 परसेंट के मुकाबले 41.5 परसेंट, लेकिन दूसरी तरफ कंपनी का मुनाफा 33 परसेंट ग्रो कर कर बत्तीस करोड़ पर आता हुआ दिखा है, साथ ही आय में भी सैंतीस परसेंट की ग्रोथ रही है। फोर्टिस हेल्थ केयर नंबर्स मिले जुले हैं, 16.8 परसेंट से मार्जिन 16.4 परसेंट, मुनाफा भी साढ़े सात परसेंट घटता हुआ दिखा है, हालांकि आय में आपको 11 परसेंट की बढ़त भी आती हुई नजर आई है। यही नहीं, अगर आप देखिए तो कंपनी के जो बोर्ड है और सब्सिडियरी एग्लिस डायग्नोस्टिक्स के बोर्ड ने यहाँ पर आईपीओ की मंजूरी दे दी है। गति लिमिटेड यहाँ पर नंबर्स कमज़ोर दिख रहे हैं, मार्जिन 4.4 परसेंट से घटकर 3.9 परसेंट पर आए हैं। घाटा कंपनी का सात करोड़ से हालांकि घटकर तीन करोड़ अब रह गया है, तो यहाँ पर आप कह सकते हैं कि नंबर्स मिले जुले के गति लिमिटेड के आते हुए दिखे हैं। Shipping corporation of India numbers मिले जुले यहाँ पर भी है, 20.4 परसेंट से मार्जिन 10 परसेंट करीबन बढ़कर 30.2 परसेंट पर आए हैं। कंपनी का मुनाफा सत्तावन परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है, हालांकि आय में 18 परसेंट की गिरावट भी आती हुई नजर आई है। और अंत में आई क्यू लाइटिंग, यहाँ पर नंबर्स बहुत ही शानदार आते हुए दिखे हैं, 18.1 परसेंट के मुकाबले 21 परसेंट के मार्जिन कंपनी ने क्लॉक इन किया है। मुनाफा तो साढ़े पाँच करोड़ से बढ़कर सीधा लगभग साढ़े तेरह करोड़ पर कंपनी ने दर्ज किया है। तो शानदार नंबर्स आई क्यू लाइटिंग के।
ओके, नंबर्स तो कुछ बढ़िया हैं कैश मार्केट के, उस पर रखनी है आपको नजर। अरमान, कुछ नंबर्स आपके पास भी हैं, बताएं इनके बारे में।
सबसे पहले रेन इंडस्ट्रीज पे आप ध्यान रखें, क्योंकि यहाँ पर जो नतीजे अगर आपको दिख रहे हैं, आय उनकी लगभग साढ़े सोलह परसेंट कम होकर आई है, मार्जिन्स में आपको बड़ी कटौती दिख रही है, 21.7 परसेंट से कम होकर 14 परसेंट के आसपास जो आते हुए दिखे, और मुनाफे में भी पैच 75 परसेंट, पचहत्तर परसेंट के आसपास की आपको गिरावट दिखेगी। डिलीवरी की बात करें तो यहाँ पर आय हालांकि बड़ी है, 10.5 परसेंट बढ़ी है, कामकाजी घाटा है वो भी अच्छा खासा घट के आया है, 254 करोड़ से कम होकर सिर्फ 13 करोड़ के आसपास जो है आता हुआ दिखा है। मोल्टेक पैकेजिंग की बात करें तो आय लगभग 11 परसेंट के आसपास कम होकर आई है, मार्जिन थोड़े इंप्रूव होकर आए, 18 परसेंट से इंप्रूव होकर 19 परसेंट पर आते हुए दिखे हैं। पीजी इलेक्ट्रोप्लास्ट यहाँ पर नतीजे आपको बढ़िया दिख रहे हैं, आय 26 परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन्स में भी अच्छा खासा इंप्रूवमेंट है, 6.8 परसेंट से इंप्रूव होकर मार्जिन्स 9.8 परसेंट के आसपास आते हुए दिखे और मुनाफा 16 करोड़ से बढ़कर 34 करोड़ के आसपास आता हुआ दिखा है। एपीएल अपोलो ट्यूब्स यहाँ पर आय बत्तीस परसेंट के आसपास बढ़ी है। मार्जिन में इंप्रूवमेंट है, 5.7 परसेंट से इंप्रूव होकर मार्जिन 6.8 परसेंट पर आते हुए दिखे और मुनाफा भी जो है 121 करोड़ से बढ़कर 194 करोड़ के आसपास जो है वहाँ पर आता हुआ दिखा है। हालांकि अदर इनकम देखें तो वो भी 8 करोड़ से 22 करोड़ बढ़कर आई है। सीडीएसएल आय लगभग 7 परसेंट बढ़ी है, मार्जिन जो है वो लगभग फ्लैट ही रहे हैं, fifty four पर, fifty four point two percent के थे, इस बार 54 परसेंट पर आते हुए दिखे और मुनाफे में आपको 28 परसेंट के आसपास का उछाल दिखेगा। और एफएल इंडिया की अगर अंत में बात करें तो आपको आय 17 परसेंट बढ़कर आई है, मार्जिन थोड़े से कम होकर आए हैं, 19.8 परसेंट से कम होकर 19.1 परसेंट पर आते हुए दिखे और मुनाफे में 20 परसेंट का उछाल दिखेगा।
ओके, तो ये है आपके लिए नंबर्स। कुछ और नंबर्स कुशल और खबरें भी हैं आपके पास, बताएं इनके बारे में।
बिल्कुल, तो नंबर्स के लिहाज से गुजरात अंबुजा एक्सपोर्ट्स कमज़ोर दिख रहे हैं, 13 परसेंट से मार्जिन 8.7 परसेंट पर आए हैं। कंपनी का मुनाफा 38 परसेंट गिरकर इकहत्तर करोड़ पर आता हुआ दिख रहा है। साथ ही जेन टेक्नोलॉजीज नंबर्स यहाँ पर अच्छे दिख रहे हैं, 29.7 परसेंट से मार्जिन अब 52.2 परसेंट पर, साथ ही कंपनी का मुनाफा लगभग 6.8 टाइम्स बढ़कर 48 करोड़ पर आता हुआ दिखा है। आय में भी दो सौ छप्पन परसेंट का हमें उछाल आया है। मैसेज बेक्टर फूड्स, यहाँ पर भी नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं, मार्जिन दस, साढ़े दस परसेंट से बढ़कर साढ़े पंद्रह परसेंट पर कंपनी ने अब क्लॉक इन किए हैं। साथ ही कंपनी का मुनाफा तेरह करोड़ से बढ़कर पैंतीस करोड़ पर आता हुआ दिखा है। आय में भी चौबीस परसेंट का उछाल है। गुजरात फ्लोरोकेमिकल्स नंबर्स कमजोर हैं यहाँ पर, साढ़े चौंतीस परसेंट के मार्जिन पिछले साल थे, इस बार ही साढ़े अट्ठाईस परसेंट के लगभग मार्जिन आए हैं और कंपनी का तीन सौ करोड़ का मुनाफा अब दो सौ करोड़ पर आता हुआ दिख रहा है, तो तैंतीस परसेंट की गिरावट यहाँ पर भी आती हुई नजर आई है। बिजनेस अपडेट है, बजाज फिनसर्व को ध्यान में रखिए, इनकी जो अनलिस्टेड सब्सिडरी है, insurance subsidiary Bajaj Allianz General Insurance, इन्होंने अपने नंबर्स डिक्लेयर किए हैं। जुलाई महीने के ग्रॉस डायरेक्ट रिटर्न प्रीमियम 3.3 टाइम्स बढ़ते हुए नजर आए हैं और यहाँ पर इस वजह से अच्छे जो है नंबर्स आपको ग्रॉस डायरेक्ट रिटर्न प्रीमियम में आते हुए दिखे हैं। पर फोर्स मोटर्स यहाँ पर मिले जुले नंबर्स देखने को मिल रहे हैं। प्रोडक्शन करीबन 33 परसेंट बढ़ता हुआ दिखा है, जुलाई महीने का अपडेट दे रहा हूँ। और डोमेस्टिक स्तर पर जो सेल्स हैं वो 25 परसेंट ग्रो कर कर पच्चीस सौ चौंसठ यूनिट्स पर आए हैं, पर एक्सपोर्ट्स कंपनी के 10 परसेंट तक लुढ़कते हुए दिखे हैं वाई वाई बेसिस पर।
हम्म, तो ये है आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट बिजनेस अपडेट्स भी। अरमान, कुछ खबरें आपके पास भी हैं?
बिल्कुल, खबरों में सबसे पहले Dixon Tech, Amber Enterprises, TVS Electronics, Netweb Netweb Technology, इन कंपनियों पर आपको फोकस रखना है, क्योंकि जो 3 अगस्त को जो नोटिफिकेशन जारी होता हुआ दिखा था जिसमें कहा था कि इमीडिएट इफेक्ट से आप सरकार कंप्यूटर, लैपटॉप, टैबलेट, सर्वर समेत अन्य जो आइटम है वहाँ पर इंपोर्ट पर पाबंदी लगी थी। नोटिफिकेशन इमीडिएट इफेक्ट से आता हुआ दिखा था। अब यहाँ पर ही आता हुआ दिखा है कि वो एक्सटेंशन होता हुआ दिखा है। अब ये जो पाबंदी है वो 1 नवंबर 2023 से जो है वो लागू होती हुई दिखेगी। नवीन फ्लोरिन इंटरनेशनल, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, इनकी सब्सिडरी है नवीन फ्लोरिन एडवांस साइंसेस को गुजरात प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड से जो है निर्देश आता हुआ दिखा है, जिसमें अगर आप देखिए 15 दिन से इनका जो इंडस्ट्रियल प्लांट के कामकाज को बंद करने के निर्देश आते हुए दिखे हैं और उसी के साथ साथ मुआवजे के लिए अगर बात करें 1 करोड़ रुपये का भुगतान का निर्देश भी आता हुआ दिखा है। डेल्टा कॉर्प, यहाँ पर जो हार्दिक डेबर साहब हैं उन्होंने सीएफओ के पद से इस्तीफा दिया है। उनका रीज़न ये बताया कि नए मौके की तलाश में जो है उन्होंने इस्तीफा देते हुए दिखे हैं और 15 साल तक जो है वो कंपनी के साथ थे। 16 अगस्त से इनका जो इस्तीफा प्रभावी हो जाएगा।
सोलार एक्टिव फार्मा साइंस, यहाँ पर अगर आप बात करें तो आदित्य पुरी ने चेयरमैन नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पद से इस्तीफा दिया है और विनीता राय ने नॉन एग्जीक्यूटिव इंडिपेंडेंट डायरेक्टर पद से वो इस्तीफा देते हुए दिखते हैं और दोनों का रीज़न ये बताया गया है, व्यक्तिगत कारणों की वजह से उन्होंने जो है ये इस्तीफा दिया है। अंत में अरबिंदो फार्मा की बात करें तो कंपनी की जो सब्सिडरी है उनको यूएस एफडीए से एक इंजेक्शन को बनाने और मार्केट करने के लिए मंजूरी मिली है और इस दवा का अगर आप मार्केट देखें कुल मिला के लगभग 280 करोड़ का है। उसी के साथ साथ इनका यूएसएफडीए तेलंगाना यूनिट की जांच जो है पूरी हुई है और उसमें फॉर्मुलेशन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी में प्री अप्रूवल जांच पूरी कर जांच के बाद यूनिट में कोई आपत्ति जो है जारी नहीं की गई है और नो एक्शन इंडिकेशन क्लासिफिकेशन दिया।
ओके, ये है आपकी सारी आज की खबरें और साथ ही नतीजे। आइए चलते हैं आशीष के पास अब आज की ब्रोकरेज रिपोर्ट्स के लिए एफआईआर। माफ कीजिएगा आशीष, आपके पास आता हूँ उससे पहले आई थिंक कुशल कुछ खबरें आपकी तरफ से रह गई थी, बताएं इनके बारे में।
बिल्कुल दीप, तो खबरों में डॉक्टर रेड्डीज फोकस में रहेगा। हैदराबाद मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी की यूएसएफडीए से इनको ईआईआर मिलता हुआ दिखा है। एजेंसी ने जांच को वॉलंटरी एक्शन इंडिकेटेड में क्लासिफाइड किया है। बीसीएल इंडस्ट्रीज, यहाँ पर ओएमसीज ने मक्के और डैमेज ग्रेन से बने एथेनॉल की जो कीमतें हैं वो बढ़ा दी हैं। आठ से दस परसेंट की कीमतें बढ़ाई गई। आईसीआईसीआई बैंक का आरबीआई से आईसीआईसीआई लोम्बार्ड में चार परसेंट तक हिस्सा बढ़ाने को मंजूरी अब फाइनली मिल चुकी है। साथ ही आमी ऑर्गेनिक्स भी फोकस में है। चार अगस्त को बोर्ड ने प्राइवेट प्लेसमेंट बेसिस पर प्रेफरेंशियल इशू के जरिए लगभग 4.3 लाख तक इक्विटी शेयर्स जारी करने को मंजूरी है। करीबन ग्यारह सत्तर रुपये प्रति शेयर के भाव पर ये इशू किए जाएंगे। मौजूदा भाव से साढ़े चार परसेंट का डिस्काउंट है। साथ ही सोलह वाइनयार्ड्स बॉम्बे हाईकोर्ट ने राज्य एक्साइज रेवेन्यू मंत्रालय द्वारा हटाए गए स्टे के ऑर्डर को खारिज कर दिया है और कंपनी को महाराष्ट्र एक्साइज मंत्रालय से करीबन 116 करोड़ रुपए का एक्साइज ड्यूटी का नोटिस मिला था। टीडी पावर इन गवर्न रिसर्च ने कंपनी के कॉर्पोरेट गवर्नेंस में रेड फ्लैग्स घोषित किए हैं। शेयरधारकों को कंपनी के प्रमोटरों द्वारा बड़ी हिस्सेदारी बेचने के लिए कारण पूछना चाहिए, ऐसा उन्होंने कहा है। साथ ही केआरबीएल 10 अगस्त को बोर्ड बैठक में नतीजों के साथ साथ यहां पर शेयर बायबैक और डिविडेंड के ऐलान पर विचार किया जाएगा। साथ ही फंड एक्शन के लिहाज से प्रीमियर एक्सप्लोसिव फोकस में है। एचडीएफसी म्यूचुअल फंड ने तीस हज़ार शेयरों की यहां पर खरीदारी की है। शेयर हिस्सेदारी अब इनकी करीबन 5.17 परसेंट हो गई है। और अंत में Radiant cash management society general ने यहां पर करीबन 20 लाख शेयर बेचे हैं एक सौ पाँच रुपये सत्ताईस पैसे प्रति शेयर के भाव पर।
हम्म, इसमें एक और खबर भी जोड़ देते हैं, अभी अभी आपके लिए आती हुई दिख रही है, कंपनी की तरफ से डिस्क्लोजर आया है पेटीएम, इसकी मैं बात कर रहा हूं, जहां पर एंटफिन अपनी हिस्सेदारी बेचने वाली है। एंटफिन की करीब 24 परसेंट हिस्सेदारी है, उसमें से करीब साढ़े दस परसेंट हिस्सेदारी ये बेचने वाले हैं और ये हिस्सा खरीदने वाले हैं विजय शेखर शर्मा। विजय शेखर शर्मा की फिलहाल 9 परसेंट हिस्सेदारी है, वो इस ट्रांजैक्शन के बाद करीब साढ़े उन्नीस परसेंट हो जाएगी। तो ये बड़ी खबर आपके लिए आती हुई दिख रही है। एंटफिन का हिस्सा घटकर करीब तेईस परसेंट का हो जाएगा, साढ़े तेईस परसेंट का हो जाएगा और विजय शेखर शर्मा का हिस्सा 9 परसेंट से बढ़कर साढ़े उन्नीस परसेंट होने वाला है। तो पेटीएम के लिए बड़ी खबर आपको आती हुई दिख रही है। एंडफिन ऑफ कोर्स अलीबाबा की आ, का फंड है आ, जो इसमें हिस्सा होल्ड करता है। फिलहाल 24 परसेंट मौजूदा हिस्सा है, जिसमें से साढ़े दस परसेंट हिस्सा ये बेचने वाले हैं विजय शेखर शर्मा को, और उनका हिस्सा अब 9 परसेंट से बढ़कर करीब करीब साढ़े उन्नीस परसेंट होने वाला है। लगभग लगभग तिरसठ करोड़ डॉलर की ये डील होने वाली है, तो बड़ी डील होने वाली है पेटीएम में। अनिल जी, एक बार इस खबर पर भी नजर डाल दे सर, इसकी एनालिसिस भी हमारी टीम करेगी, but essentially first up Alibaba Antfin के जरिए अपनी हिस्सेदारी साढ़े दस परसेंट हिस्सेदारी बेचेगा विजय शेखर शर्मा को। सर
ये अच्छी खबर है और दो चीज़ें इसमें अच्छी है। एक तो ये कि हमेशा से अलीबाबा की स्टेक को लेकर पेटीएम पे लोगों को थोड़ा सा कंफर्ट कम रहता हुआ आया है, तो एक तो ये कि वो स्टेक अपनी कम कर रहे हैं, और दूसरा कंफर्ट बढ़ाने वाली एक और चीज़ जो है वो ये कि वो खुद पेटीएम के फाउंडर विजय शेखर शर्मा साहब खरीद रहे हैं। सो आई थिंक ये अच्छी खबर मानी जानी चाहिए स्टॉक के लिहाज से, स्टॉक प्राइस के लिहाज से। हालांकि अभी भी पूरी स्टेक उन्हें बेचनी है, उसमें थोड़ा सा समय, शायद और समय लगे, लेकिन फिर भी विजय शेखर शर्मा की स्टेक बढ़ना और अलीबाबा की कम होना दोनों ही पेटीएम के लिए पॉजिटिव समझ के चलना चाहिए। जी
बिल्कुल, तो आज की खबरों और इम्पैक्ट में एक ये स्टॉक भी आप जोड़ ही लीजिए, पेटीएम, जो आपके रेडार पर रहना चाहिए। आइए फिर क्विकली आज की ब्रोकरेज रिपोर्ट्स आशीष के साथ। आशीष बताएं अच्छी रिपोर्ट्स कौन सी मिले?
दीपांशु देखिए, सबसे पहले एमएनएम यहाँ पर फोकस रखना है। रिपोर्ट्स हैं ये सीएलएसए की तरफ से, जहां पर खरीदारी की राय को बरकरार रखा, लक्ष्य दिया अठारह सौ अट्ठानवे रुपए का। वहीं जेपी मॉर्गन ओवरवेट की रेटिंग को बरकरार रखा है, लक्ष्य सोलह सौ पचहत्तर से बढ़ाकर सत्रह सौ पंद्रह कर दिया, चौदह सौ पैंसठ का भाव चल रहा है। ये मान रहे जेपी मॉर्गन की नतीजे जो है इनके अनुमान से बेहतर यहाँ पर देखने को मिले। डिलीवरी यहाँ पर भी इंपैक्ट है, सीएलएसए खरीदारी की राय दे रहे हैं, लक्ष्य चार सौ सत्तानवे से बढ़ाकर पाँच सौ पचास कर दिया। मॉर्गन स्टैनली ने रेटिंग में बदलाव किया है और टारगेट चार सौ पंद्रह से बढ़ाकर चार सौ साठ कर दिया, चार सौ इक्कीस की क्लोजिंग चल रही है। इसके अलावा अगर आप देखें तो पिरामल फार्मा यहाँ पर भी जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखे हुए लक्ष्य एक सौ पंद्रह से बढ़ाकर एक सौ पच्चीस रुपए कर दिया है। वहीं एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस पर मॉर्गन स्टैनली की तरफ से अपग्रेड आ गया है और टारगेट तीन सौ बीस से बढ़ाकर चार सौ पचास कर दिया। तो ये कुछ अच्छी रिपोर्ट्स है। क्विकली आपको कमजोर रिपोर्ट्स भी बता देता हूँ। बीएचईएल यहाँ पर देखिए सीएलएस से बिकवाली के राय दे रहे हैं, लक्ष्य चौंसठ से बढ़ाकर अठहत्तर कर दिया, लेकिन स्टॉक ऑलरेडी निन्यानवे पर चल रहा है और मान रहे कि ऑर्डर बैकलॉग दो परसेंट बढ़ा है। काफी लंबे समय से तिमाहियों का प्रदर्शन जो है कमजोर साइड पर देखने को मिला है। Balkrishna industries Morgan Stanley underweight की रेटिंग दे रहे हैं, सत्रह सौ पैंसठ का टारगेट दिया है। लुपिन पर जेपी मॉर्गन अंडरवेट की रेटिंग दे रहे हैं, लक्ष्य यहाँ पर देखिए छह सौ अस्सी से रिवाइज करके नौ सौ साठ कर दिया, लेकिन स्टॉक चल रहा है एक हज़ार चौंसठ पर। और सिटी की तरफ से भी देखें तो लुपिन पर आया है डाउनग्रेड। तो ये कुछ रिपोर्ट्स हैं अच्छी और ख़राब जहाँ पर नजर रखनी है।
तो चलिए आपके लिए सारा का सारा एक्शन इस वक्त आता हुआ रिपोर्ट्स के लिहाज से। आइए बढ़ते आगे और अब वक्त है एक्सपर्ट से मुलाकात करने का। हफ्ते के पहले दिन वक्त है पिक ऑफ द वीक का।
स्वागत है हमारे सभी मेहमानों का। और कल चूंकि मैं दिल्ली में ही था, कल फ्रेंडशिप डे के मौके पर मुझे हमारे पैनल पे काफ़ी लोगों से मुलाकात करने का मौका मिला। सुबह सुबह जैन साहब से कोलकाता मिला और शाम को मैं कुणाल जी और राकेश जी से दिल्ली में मिला और मैंने साफ साफ कह दिया बंसल जी को, कल सबसे पहले आप ही को आना है शो में, जल सबसे पहले आके आप अवतरित हो जाए। और बंसल जी ने मेरी बात मानते हुए बंसल जी सबसे पहले आए। बंसल जी सुप्रभात, स्वागत तो मैं आपका कल ही कर चुका था, एक बार फिर से शो में स्वागत है। बनाए sir pick of the week.
सुप्रभात अनिल जी, सुप्रभात दीपांशु। अनिल जी पहले तो आपका मतलब कि अब ऑफिशियली एक बार स्वागत है अनिल जी, भारत की राजधानी दिल्ली में अनिल जी।
जी
पर अनिल जी मैं तो अनिल जी टाइम से आया, लेकिन कुणाल जी मेरे पर आपने बोला तो प्रेशर बना रहे थे, मतलब कि आठ बजे मुझे गुड मॉर्निंग का मैसेज कर दिया, जबकि वो मैसेज कैमरा ऑन करने के बाद करते हैं, तो मैं समझ गया टाइम देख के कि ये दबाव बनाने की कोशिश कर रहे हैं कुणाल जी, अभी मतलब कि कैमरा ऑन नहीं हुआ है उनका।
हाँ। हम्म
तो Anil ji I am on time.
हम्म बिल्कुल आ, जी जी बंसल जी बंस, बंसल जी आप एकदम एक, एकदम आप निश्चिंत रहें।
और जो मेरा पिक ऑफ द वीक है वो है विप्रो। विप्रो पर है
मुझे पता था आप तो टाइम पे आते ही हैं ज़्यादातर वक्त, कभी कभी छूट लेते हैं, लेकिन जब मैं कल आपको बोल रहा था समय से आ जाएं, वो मेरा डायरेक्शन कुणाल जी की तरफ ही था। कहा आपको सुनाया कुणाल जी को। <laughs> जी सर, अब बताएं विप्रो के टारगेट है।
अनिल जी विप्रो 408 रुपए के अराउंड चल रहा है, बेहतरीन टेक्निकल स्ट्रक्चर है, डेली चार्ट पर शॉर्ट टर्म चार्ट पर एक रिवर्सल है, 408 के अराउंड चल रहा है, 396, 396 का स्टॉप लॉस लगाना है, 428, 428 का टारगेट है। विप्रो है मेरा pick of the week.
Pick of the week Wipro, ये है वो स्टॉक जहां पर खरीदारी करने की राय आपके लिए। हिमांशु गुप्ता साहब सुप्रभात, बताएं सर आपकी पसंद का शेयर इस हफ्ते के लिए।
अनिल जी सुप्रभात, सुप्रभात सभी को। अनिल जी पहले तो शिकायत है कि मुझसे मिलना नहीं हो पाया आपका कल।
हाँ नहीं, वो आपकी शिकायत जायज है और आ, मैंने इसलिए आपके लिए अलग से समय रखा है, one on one meeting type वाला।
<laughs> चलिए अनिल जी फिर तो और मजा आएगा। <laughs>
<laughs> जी तो बिल्कुल, क्योंकि आ, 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 मतलब है ना, एक बंसल जी और कुणाल जी के साथ मिला उसको भी वन ऑन वन ही मानिए, ये दोनों मिलके एक ही हैं।
शुक्रिया अनिल जी, शुक्रिया।
<laughs> इसलिए अब मैंने सोचा इस बार मैं सबसे वन ऑन वन वाली मीटिंग करता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
पहले ग्रुप मीटिंग करने का प्लान था, लेकिन आशु जी कहीं घूम रहे थे, इधर कहीं था, तो मैंने कहा चलो इस बार वन ऑन वन मीटिंग की जाए। तो बस आपसे भी जल्दी हिमांशु जी मुलाकात करेंगे, आपकी शिकायत एकदम जायज है। बताएं सर।
चलिए अनिल जी बहुत बहुत धन्यवाद। Anil ji pick of the day पहले तो एक ही छांटी थी, लेकिन वो आज आपने भी स्टॉक ऑफ द डे में ले लिया। स्टॉक है बैंक ऑफ बड़ौदा, जिसमें बिकवाली करके चलना है और क्लियर कट चार्ट्स पर अनिल जी डिस्ट्रीब्यूशन विजिबल है। एक साइडवेज कंसोलिडेशन का ब्रेकडाउन देते हुए देखने को मिला था स्टॉक थर्सडे और फ्राइडे के सेशन में अपने 20 दिन और 50 दिन की मूविंग एवरेज के नीचे भी यहाँ पर बंद हुआ। तो पहला पिक तो रहेगा बैंक ऑफ बड़ौदा के फ्यूचर्स में बिकवाली करने का, जहाँ पर 193, 195 में शॉर्ट पोजीशन बनाई जा सकती है। एक सौ अट्ठानवे रुपए के स्टॉप लॉस के साथ एक सौ पचासी रुपए तक के टारगेट्स बैंक ऑफ बड़ौदा के फ्यूचर्स में देखने को मिल सकते हैं। पर अनिल जी, इसकी भरपाई मैं दूसरी कॉल से करना चाहूँगा जो कि कैश सेगमेंट का स्टॉक है, पीएसयू स्टॉक है। स्टॉक का नाम है बाल्मर लॉरी लिमिटेड, जो कि एक सौ पचपन रुपए के आसपास बंद हुआ है अनिल जी। और यहाँ पर Anil ji long term chart पर, वीकली चार्ट पर एक बहुत बड़ा ब्रेकआउट पिछले हफ्ते देखने को मिला है। एक inverted head and shoulder pattern जिसको हम बोलते हैं, वीकली चार्ट पर उसका ब्रेकआउट आता हुआ नजर आया। तो मुझे लगता है कि ये स्टॉक एक अच्छी तेजी के लिए तैयार है। एक सौ बावन, एक सौ पचपन इस रेंज में खरीदारी करें। 145 यानी कि एक सौ पैंतालीस रुपए के नीचे का स्टॉप लॉस और अपसाइड में 180 और 200 रुपए तक के दो टारगेट्स के लिए बाल्मर लॉरी लिमिटेड में खरीदारी करके चलने की सलाह।
ओके, बड़े टारगेट के लिए बामर लॉरी खरीदारी करेंगे, ये है आपके लिए पिक ऑफ द वीक के तौर पर हिमांशु जी की कैश मार्केट में राय और बैंक ऑफ बड़ौदा बिकवाली करने की राय आपके लिए। बढ़ते आगे और अब वक्त है कुणाल जी से भी मुलाकात करने का। कुणाल जी सुप्रभात। बंसल जी ने अगर आपको वक्त दिया हो हमारी मुलाकात के बाद तो बताएँ sir pick of the week अगर आप निकाल पाए हो तो।
अनिल जी सुप्रभात, दीपांशु सुप्रभात। अनिल जी सबसे पहले तो दिल्ली में आपका स्वागत। अनिल जी आज आप और दिल के करीब लग रहे हैं। और अनिल जी देखिए, एक बात आप मानेंगे कि आप दिल्ली में अनिल जी आपके चेहरे पर अलग सा ही तेज नजर आता है अनिल जी।
हाँ
ये मुझे लगता है कि दिल्ली के खान पान, आबो हवा का और हमारी सोबत का असर है अनिल जी, तो कुछ क्रेडिट दे दीजिए अनिल जी हमें भी।
अच्छा, खान पान और खान पान और आबो हवा पे तो मैं कमेंट नहीं करूँगा, लेकिन आपकी संगत का असर जरूर है। तो अगर चेहरे पे चमक है तो वो थोड़ी आपसे और बंसल जी से आई है, आप दोनों के थोड़े ज़्यादा डर लग रहे हैं मेरी वजह से। लगता है मैंने थोड़ा आपकी एनर्जी को खींच लिया है, लेकिन <laughs> या फिर आप मेरे यहाँ होने की वजह से थोड़े से डरे हुए हैं, दोनों में से कुछ भी हो सकता है, I don't know. But धन्यवाद, आपने कल बढ़िया अच्छी कंपनी दी और हमने शाम को काफ़ी गपशप लगाई। और अच्छा, ये बाय द वे जो तस्वीरें पीछे देख रहे हैं उसके पीछे चाट कॉर्नर ही है एक्चुअली देखा जाए तो पूरी वो सारी चाट ही सजी हुई है, पान, पानी पूरी से लेके भेल से लेके, और हमें एकदम ऐसी परफेक्ट लोकेशन मिली फोटो खिंचवाने के लिए। धन्यवाद कुणाल जी कल के समय के लिए। जी
अनिल जी धन्यवाद आपको कि अनिल जी आपने समय निकाला और आप दिल्ली आए। और अनिल जी इसी तरह देखिए, मेरा इशारा केवल ये है अनिल जी कि आपको समय समय पर दिल्ली आ जाना चाहिए अनिल जी, इससे आपकी सेहत अच्छी रहेगी और आपका मिजाज भी अच्छा बना रहेगा। तो अनिल जी दिल्ली आते रहिए, ये हमारा सबका निवेदन है जी, सारे दिल्ली वासियों का।
बिल्कुल, अवश्य सर, अवश्य, जरूर जी।
तो अनिल जी देखिए, आज आप दिल्ली आए हैं तो अनिल जी एक नहीं बल्कि दो कॉल्स मैं देना चाहता हूं, ये दोनों पिक ऑफ द वीक मानी जाए। सबसे पहले तो इंडिया सीमेंट। इंडिया सीमेंट में एक बहुत शानदार बुलिश सॉसर पैटर्न बना और शुक्रवार को हमने ब्रेकआउट आते हुए देखा। सीमेंट स्टॉक्स में एक बड़ा अच्छा मोमेंटम बन रहा है, तो इंडिया सीमेंट बाय करके चले। दो सौ बाईस, टू ट्वेंटी टू पर स्टॉप लॉस रख लें। 235 और 240 इन दो टारगेट्स के लिए इंडिया सीमेंट बाय करना है। और दूसरी खरीदारी की राय है डीएलएफ पे।
जहां पर मुझे लगता है कि तीन दिनों का करेक्शन पूरा होता हुआ चार्ट पर नजर आ रहा है और यहाँ पर अब इन स्तरों से आपको एक अच्छा अपसाइड बन सकता है, तो मौजूदा स्तरों पर बाय करके चले। स्टॉप लॉस रखना है चार सौ पचासी, फोर एटी फाइव पर। पहला टारगेट होगा पाँच सौ पाँच रुपए का, इवेंचुअल टारगेट पाँच सौ बीस रुपए का। तो 505, 520 के टारगेट के लिए डीएलएफ में खरीदारी करें। और अनिल जी डिस्क्लेमर डिस्क्लोजर ये है कि बहुत अरसे से डीएलएफ में मेरा निजी निवेश।
ओके, वो तो हमें पता ही है सर, बिल्कुल। तो डीएलएफ पोर्टफोलियो में भी है और पसंद भी। सुमित जी सुप्रभात, बताएं sir pick of the week.
Good morning Anil ji, good morning Anil ji. Pick of the week के तौर पे आईटी सेक्टर का स्टॉक टेक महिंद्रा रडार पे रखना है। टेक महिंद्रा के अंदर मोमेंटम बना हुआ है। टेक महिंद्रा यहाँ से अच्छा ऊपर का मूव दिखा सकता है। जिस तरह से पिछले हफ्ते में स्टॉक के अंदर मूव देखने को मिला, उसको देखते हुए लगता है कि ये रैली कंटिन्यू करना चाहिए ऊपर का। नीचे में 1140 का सपोर्ट बनेगा तो 1140 के स्टॉप लॉस से टेक महिंद्रा में खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। कोई भी 10-15 रुपए का डिप आता है तो खरीदारी करें, एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड रख के चलें। ऊपर में जो टारगेट देखने को मिल सकते हैं, 1210 का पहला टारगेट, 1230 का दूसरा टारगेट। तो टेक महिंद्रा में खरीदारी करें 1140 के स्टॉप लॉस से 1210, 1230 के टारगेट से।
ओके, ये है सारे के सारे लेवल्स आपके लिए टेक महिंद्रा।